हाँ जी નમસ્કાર સાહેબ.
नमस्ते रमेश भाई, કેમ છો?
આદરણીય પ્રધાનમંત્રી जी ખૂબ મજામાં છું. હું પણ ખુશ છું અને મારું આખું ગામ પણ ખુશ છે.
अच्छा रमेश भाई, बताइए पानी की क्या व्यवस्था है आपके गाँव में?
हमारे गाँव में सर प्रधानमंत्री जी 715 घरों में पानी नल से मिल रहा है, शुद्ध पानी पीने का मिल रहा है।
कितने घर हैं आपके यहाँ?
715।
अच्छा, लेकिन जो पानी मिल रहा है, क्योंकि Banaskantha में मैं जानता हूँ पानी की कैसी दिक्कतें रही हैं पहले, ये पानी गुणवत्ता की दृष्टि से कैसा होता है?
हाँ जी न, आदरणीय प्रधानमंत्री जी, हमारा पानी एफटी किट के माध्यम से पाँच महिलाओं गाँव को प्रशिक्षित किया गया है और इसके द्वारा समय समय पर जाँच की जाती है और आज के समय में हमारा पानी पीने के योग्य है।
तो ये ये महिलाओं की ट्रेनिंग हो गई है, वो इस पानी का रेगुलर चेकिंग करते हैं?
हाँ जी, समय समय पर आदरणीय प्रधानमंत्री जी समय समय पर करते हैं।
और इसके कारण गाँव वालों को भी पता है कि उनके पास जो पानी आता है उसको बीच बीच में चेकिंग होता है, अगर पानी में कोई खराबी है तो फिर आगे क्या करते हैं?
अभी तक खराबी मालूम सर नहीं हुई है, जो पानी मिल रहा है शुद्ध और सही है।
अच्छा, आपके गाँव में पानी की सप्लाई के लिए गाँव वालों की तरफ से कुछ योगदान मिल रहा है कि सब ऐसे ही चल रहा है?
ना, हाँ जी सर, इस योजना को रख रखाव के खर्च के लिए सालाना 120 रुपया योगदान के रूप में लिया जाता है।
लोग देते हैं?
जी सर, कोशिश करने के बाद भी देते हैं और अभी पानी मिला तो खुशी खुशी देते हैं।
लेकिन जब चुनाव आएगा तो गाँव का जो लोग चुनाव लड़ेंगे वो कह देंगे कि हम तो पानी मुफ्त कर देंगे, फिर सारा काम आपका अटक जाएगा।
सर, पानी मुफ्त करने का वादा करने वाले लोग भूल रहे हैं कि हमारे पास पानी अनमोल है, पानी कम है, पानी देना भी है और इसका योगदान भी लेना है।
आपके Banaskantha में तो, और मुझे पता है कि जिस प्रकार से आपने टपक सिंचाई, ड्रिप इरिगेशन भी बहुत प्रचलित किया है, क्या आपके गाँव के लोग भी स्प्रिंकलर कहो, ड्रिप इरिगेशन कहो, इसके अंदर जुड़े हैं क्या?
जी आदरणीय जी आदरणीय प्रधानमंत्री जी, मेरे गाँव के 95% किसान सूक्ष्म पियत पद्धति, 95% किसान सूक्ष्म पियत पद्धति स्प्रिंकलर और ड्रिप इरिगेशन के से जुड़े हुए हैं। इससे हमारा पानी का बचाव होता है।
पानी भी बचता होगा, बिजली भी बचती होगी
जी सर।
और मेहनत भी बचती होगी।
हाँ जी सर, बहुत बदलाव आया है। इसके लिए, इसके कारण हमारे फसलों में भी परिवर्तन आया है। पहले फसलें जो होती थी, इसके अलावा ये आलू, पोटैटो मीन्स दिवेला, राई, गेहूं, ये सब होता है।
अच्छा रमेश भाई, आप तो जानते ही हैं, આપણે ત્યાં ગુજરાતીમાં કહેવત હોય છે, સિદ્ધિ તેને જાય વરે જે પરસેવે નાય, यानी सफलता उसे ही मिलती है जो श्रम करता है। मैं आपके गांव के सभी लोगों ने जो श्रम किया तो आपको इसका फल भी मिल रहा है। आपके जैसे नागरिकों का श्रम ही हर योजना की शक्ति है। अभी कल मुझे स्वच्छ भारत मिशन 2.0 को लॉन्च करने का अवसर मिला। नागरिकों के श्रम से हमने स्वच्छता के ऐसे लक्ष्य प्राप्त किए हैं जिसे हासिल करने के बारे में सोचना भी कभी कठिन हुआ करता था। Jal Jeevan Mission में भी हमें ऐसे ही परिणाम मिलेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। और मैं सभी गांव की माताओं बहनों को इतना बड़ा काम अपने जिम्मे लेने के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं, धन्यवाद करता हूं।
आदरणीय प्रधानमंत्री जी नमस्कार।